ओम शांति। आज 10 जनवरी 2024 है। Aaj ki Murli se Homework है, कर्मातीत बन माला का दाना बनने का पुरुषार्थ करना है। कर्मातीत बनने की विधि है अशरीरी बनना। तो बाबा ने अशरीरी बनने के लिए कहा कि सारा दिन प्रैक्टिस करते रहना है अशरीरी बनने की। अशरीरी बनने से अनायास ही आत्मा शरीर से निकलेगी और अपने घर जा सकेंगे। दूसरी विधि बताई, कर्मातीत बनना है तो बाप की याद में रहकर पवित्र बनना है। बाप की याद से ही आत्मा पवित्र बन सकती है। पवित्रता के लिए अपने संस्कारों पर अटेंशन देना है, बहुत मीठा बनना है, किसी को दुख नहीं देना है। मेरे किसी कर्म के द्वारा किसी को दुख ना पहुंचे, ये तभी हो सकता है अगर हम प्रसन्न रहते हैं। अगर दुखी है तो दूसरे को दुख ही देगा। प्रसन्नता के संस्कार को अपनाएंगे तो प्रसन्नता के आधार पर हम दूसरों को सुख देंगे और दूसरों से दुआएं ले सकेंगे। तो ये दुआएं लेना, सुख देना, मीठा बनना, ये पवित्रता के संस्कार अपने अंदर चेक करेंगे। दूसरा, पवित्र रहने के लिए बाबा ने कहा कि बाप की याद में रहना है। बाप की याद तभी हो सकेगी अगर अशरीरी की प्रैक्टिस होगी। अशरीरी की प्रैक्टिस करते करते निराकारी बन, निराकारी बाप को याद करना है, क्योंकि निराकारी बाप बहुत बड़ा चुंबक है। तो बाबा ने कहा ये चुंबक हाईएस्ट पावर वाला है। उस चुंबक की याद से आत्मा पवित्र बनती जाती है। उस चुंबक को याद करने के लिए स्वयं को अशरीरी बनाना होगा। तो ये अभ्यास सारा दिन अपनी चेक करनी है, हमारी कितनी रहती है, क्योंकि चुंबक के ऊपर कभी कट नहीं चढ़ती जो हाईएस्ट पावर वाला चुंबक है। और हम जितना पवित्रता की धारणा करते जाएंगे, उस चुंबक के समीप जाते जाएंगे, तो उसके सारे संस्कार आत्मा के अंदर आते जाएंगे। तो संस्कारों की पवित्रता है सत्यता। तो सत्यता की धारणा के लिए सहनशीलता की शक्ति को धारण करना है। तो आज दूसरी विधि बताई बाबा की याद से। बाबा ने कहा माँ मेकम याद करो, माँ मेकम याद करो और सबसे ममत्व को मिटा दो। मुझे एक को याद करने के लिए, ममत्व को मिटाने के लिए सर्व संबंध बाबा के साथ रखने होंगे। एक बाबा दूसरा ना कोई। इस संगम पर हम बाबा से याद करते हैं, बाबा से वर्षा लेते हैं। तो बाबा के साथ सारे संबंधों का रस लेना है। विश्व की बादशाही का वर्षा मिलता है, टीचर हमें पढ़ाता है। इस पढ़ाई से भविष्य के ऊंच पद के हम अधिकारी बनते हैं। इस पढ़ाई में चक्र का ज्ञान दिया जाता है। चक्र पाँच हजार वर्ष का है। रचता और रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान दिया जाता है। जितना ही शिक्षा को धारण करेंगे उतना ही दूसरों को पढ़ा सकेंगे और भविष्य में ऊंच पद पा सकेंगे। सतगुरु हमें पावन बनाते हैं। फिर याद के लिए बाबा ने कहा अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो। तो याद करने की विधि बताई, स्वरूप, स्वधर्म, स्वदेश, स्वपिता, स्वलक्ष्य। स्वरूप है मैं आत्मा हूँ, मुझ आत्मा में चौरासी जन्मों का पाठ है, मैं आत्मा अविनाशी हूँ, रॉकेट से भी तीखी हूँ, मुझे अब वापस जाना है, अशरीरी बनना है। तो ये स्मृति है। स्वधर्म मेरा शांति है, स्वदेश मेरा टावर ऑफ साइलेंस है जिसको हम निराकारी दुनिया कहते हैं, और मेरा स्व स्वलक्ष्य है टावर ऑफ सुख में जाना, सतो प्रधान बनकर देवता बनना। और मेरा स्वपिता है बिंदु, जिसके लिए कहा गया है अंत नहीं पा सकते, हमने उस पिता का अंत पा लिया। वो रूहानी चुंबक है, बहुत हाईएस्ट पावर वाला है। हमें भी उसके साथ योग लगाकर अपने अंदर हाईएस्ट साइलेंस की शक्ति को धारण करना है, तब हम टावर ऑफ साइलेंस में जा सकेंगे, फिर टावर ऑफ सुख में आ सकेंगे। इस तरह स्व स्वरूप, स्वदेश, स्वधर्म, स्वपिता, स्वलक्ष्य की स्मृति से हम अपनी आत्मा को पावन बना सकते हैं। ओम शांति।